हेलो दोस्तों, free online teaching 1 में आपका स्वागत है। आज हम वर्कशीट 2020-21 विषय हिंदी विशेष कक्षा आठवीं का सॉल्यूशन देखेंगे। इससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि कोई भी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन है, वरदे कविता में कवि माँ वीणा वादिनी से वरदान में क्या चाहता है, लिखिए। तो यह आपके प्रश्न क्रमांक एक का आंसर हो जाएगा। कविता में माँ में कवि माँ वीणा वादिनी से नवनिर्माण हेतु वरदान में चाहता है कि देश में स्वतंत्रता का अमृत मंत्र दे, अंधकार के सभी बंधनों को काटकर इस संसार को प्रकाशित करें, इस जगत और प्रकृति में नई गति, नया लक्ष्य, नया ताल व छंद दें, इस जगत में नवीनता भर दें। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक दो, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर उसके नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर लिखिए। बहुत से मनुष्य यह सोच सोचकर कि हमें कभी सफलता नहीं मिलेगी, सदैव हमारे विपरीत हैं, अपनी सफलता को अपने हा ही हाथों पीछे धकेल देते हैं। उनका मानसिक भाव सफलता और विजय के अनुकूल बनता ही नहीं तो सफलता और विजय कहाँ। यदि हमारा मन शंका और निराशा से भरा है तो हमारे कामों का परिचय भी निराशाजनक ही होगा, क्योंकि सफलता की, विजय की, उन्नति की कुंजी तो अविचल श्रद्धा ही है। इसमें पहला क्वेश्चन है, उपर्युक्त गद्यांश भाषा भारती कक्षा आठ के किस पाठ से लिया गया है। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन, इस गद्यांश का अर्थ अपने शब्दों में लिखिए। तो हम पहले क्वेश्चन का आंसर देखेंगे। तो यह प्रश्न क्रमांक दो के आंसर हो जाएंगे। पहले का आंसर हो जाएगा शीर्षक आत्मविश्वास पाठ से लिया गया। इसके बाद दूसरे क्वेश्चन का आंसर, इस संसार में बहुत से लोग अपनी सफलता पर विश्वास नहीं करते, वे सोचते हैं कि हमें सफलता नहीं मिलेगी। उनकी यह मानसिकता ही उनके सफलता के मार्ग को रोकती है, क्योंकि इस प्रकार शंका करने से मन निराश हो जाता है। जब तक हम अपनी सफलता पर स्वयं विश्वास व श्रद्धा नहीं रखेंगे, हमें सफलता नहीं मिलेगी। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक तीन, पाठ मध्य प्रदेश की संगीत विरासत के आधार पर संगीत के क्षेत्र में मध्य प्रदेश से जुड़े आधुनिक संगीतज्ञों के योगदान को लिखिए। तो यह आपके प्रश्न क्रमांक तीन का आंसर हो जाएगा। इसमें पहला है उस्ताद अलाउद्दीन खान, प्रसिद्ध सरोद वादक मैहर बैंड की स्थापना। इसका दूसरा कुमार गंधर्व, मालवी गीतों को राग दरबारी ढंग से गाया, अनूप राग विलास पुस्तक की रचना की। तीसरा लता मंगेशकर, वे समूचे राष्ट्र की गायिका हैं, देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया।
इसके बाद प्रश्न क्रमांक चार, अपराजिता पाठ के अनुसार डॉक्टर चंद्रा को अपराजिता क्यों कहा गया है? दो या तीन उदाहरण देकर लिखिए। तो यह आपके प्रश्न क्रमांक चार का आंसर हो जाएगा। डॉक्टर चंद्रा को ज्वर के बाद पक्षाघात हो गया था। उनके शरीर के नीचे का हिस्सा अक्षम होने के बाद भी उन्होंने परिश्रम पूर्वक डॉक्टर की उपाधि प्राप्त की। डॉक्टर चंद्रा चाहती थी कि कोई उन्हें सामान्य सा सहारा भी न दे। वे अपना सब काम स्वयं करती थीं। शल्य चिकित्सक न बन पाने पर भी उन्होंने माइक्रोबायोलॉजी में डॉक्टरेट की। इसके बाद हम प्रश्न क्रमांक पाँच, मुक्तानंद महोदय की मुफ्तखोरी की घटनाओं का उल्लेख करते हुए लिखिए कि आपको किस घटना ने सबसे अधिक प्रभावित किया और क्यों। तो यह आपके प्रश्न क्रमांक पाँच का आंसर हो जाएगा। मुक्तानंद महोदय हमेशा मुफ्त की चीज़ें ही प्राप्त करना चाहते हैं। उनका पान का शौक भी पहचान वालों से ही पूरा होता। वे दैनिक पत्र भी मांग कर ही पढ़ते थे। सबसे अधिक प्रभावित करने वाली घटना है मुफ्त में बर्फ प्राप्त करने के लिए वे घंटों लाइन में लगे रहे। जूती खो दी, नई कमीज भी फड़वा दी, पर मुफ्त की बर्फ का टुकड़ा लेकर आए। इसके बाद हम प्रश्न क्रमांक छः, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, मीराबाई के इस पद का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए तथा तालिका में दिए गए तद्भव शब्दों के तत्सम रूप लिखिए। तो यह आपके प्रश्न क्रमांक छः का आंसर हो जाएगा। राम नाम रूपी धन पा लिया है, यह एक अमूल्य वस्तु है जिसे मुझे मेरे गुरुदेव ने कृपा करके दी है। मैंने जन्म जन्म का धन पा लिया है। इस जगत में दूसरी चीज खत्म होने वाली है, पर यह राम नाम रूपी धन बढ़ता ही जाता है। मेरे इस सत्य की नाव को चलाने वाले मेरे गुरु हैं। मीरा के प्रभु भी कृष्ण हैं, जिसका वह प्रसन्न होकर यशगान कर रही हैं। इसके बाद ये प्रश्न क्रमांक छह में तद्भव और तत्सम शब्द, तद्भव आपको दिए गए हैं, इसके तत्सम शब्द लिखना है। तो ये आपके तत्सम शब्द हो जाएंगे। पक, पक्षी का क्या हो जाएगा पक्षी, महात्म का क्या हो जाएगा महात्म, मानुष का क्या हो जाएगा मनुष्य, नैन का क्या हो जाएगा नेत्र, पसान का क्या हो जाएगा पत्थर, रतन का क्या हो जाएगा रत्न, सत का क्या हो जाएगा सत, और हरक का क्या हो जाएगा हृदय या प्रसन्नता। इसके बाद देखें हम प्रश्न क्रमांक सात, प्रकृति यहाँ एकांत बैठी निज रूपी समारती, पल पल पलटती छलक छन छन छवि धारती, मानो जादू भरी विश्व बाजीगर थैली, खेलत में खुल परी सैल के सिर फैली। इसमें पहला क्वेश्चन है, उपर्युक्त पंक्तियां किस पाठ में आई हैं?
तो ये आपके प्रश्न क्रमांक सात पहले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। उपरोक्त पंक्तियाँ पाठ सात भेड़ाघाट नामक अध्याय से ली गई हैं। इसके बाद देखें क्वेश्चन नंबर दूसरा, प्रश्न क्रमांक सातवें का पद्यांश की दूसरी पंक्ति में कौन कौन सा अलंकार है? तो ये आपके प्रश्न क्रमांक दूसरे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। दूसरी पंक्ति में कौन सा अलंकार है? अनुप्रास अलंकार। इसके बाद देखेंगे प्रश्न क्रमांक सातवें का तीसरा क्वेश्चन, कश्मीर की शोभा के लिए कही गई ये पंक्तियां भेड़ाघाट के किस स्थान के लिए ठीक बैठती हैं तथा क्यों? तो यह आपके प्रश्न क्रमांक सातवें का तीसरे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। कश्मीर की शोभा के लिए कही गई ये पंक्तियां भेड़ाघाट के दूधधारा जलप्रपात के लिए ठीक बैठती हैं, क्योंकि यहाँ संगमरमर के पत्थरों पर नर्मदा नीचे की ओर गिरती है। यहाँ सफ़ेद चट्टानों पर हरी घास है। हिमालय की बर्फ के समान यहाँ सफ़ेदी है जो गलती नहीं है। जब जोर का घर्षण होता है तब पानी भी दूध जैसा दिखाई पड़ता है। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक आठ, गणितज्ञ ज्योतिषी आर्यभट्ट पाठ में वर्णित आर्यभट्टीय ग्रंथ की खोज किसने की थी? इस ग्रंथ के बारे में आप क्या जानते हैं, लिखिए। तो ये आपके प्रश्न क्रमांक आठ का आंसर हो जाएगा। महाराष्ट्र के विद्वान डॉक्टर भाऊ दाजी ने सन अठारह में मलयालम लिपि में आर्यभट्टीय की ताड़पत्र पोथियां खोजी और इनका विवरण प्रकाशित किया। आर्यभट्टीय ग्रंथ में गणित और ज्योतिष दोनों के बारे में चर्चा है। इस पुस्तक के चार भाग हैं, दस गीतिका, गणित, कालक्रिया, सोल। इस ग्रंथ में आरंभ में वृंद यानी अरब तरु की दस गुणोत्तर संरचनाओं का वर्णन है। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक नौ, छोटा नागपुर क्षेत्र में अंग्रेजों के विरोध में हुए आंदोलन में शहीद बिरसा मुंडा की भूमिका को लिखिए। तो ये आपके प्रश्न क्रमांक नौ का आंसर हो जाएगा। शहीद बिरसा मुंडा अंग्रेजी शासन के अन्याय व शोषण के विरुद्ध थे। छोटा नागपुर क्षेत्र में अंग्रेजों के विरोध में हुए आंदोलन में उनकी प्रमुख भूमिका थी। चारकांड गांव में इस आंदोलन का केंद्र था। बिरसा मुंडा क्रांतिकारी गतिविधियों, सभाओं व बैठकों के द्वारा आमजन को आंदोलन के लिए प्रोत्साहित कर रहे थे। यह आंदोलन मानवता की रक्षा के लिए था। इसके बाद देखते हैं हम प्रश्न क्रमांक दस, प्राण जाए पर वृक्ष न जाए के अनुसार अमृता देवी के योगदान के बारे में लिखिए और उसकी चिपको आंदोलन से तुलना कीजिए।
तो ये आपके प्रश्न क्रमांक दस का आंसर हो जाएगा। प्राण जाए पर वृक्ष न जाए के अनुसार अमृता देवी खीजल्डी गांव के बिश्नोई समाज की महिला थी। जब सैनिक उनके गांव में पेड़ काटने आए तब अमृता देवी बिश्नोई पेड़ से लिपट गईं और यह कहती रही, सिर कट जाए पर पेड़ बचा रहे तो यह सस्ता सौदा है। राजाज्ञा के पालन में लगे सैनिकों ने अमृता देवी को ही काट डाला व उनकी ही तरह सैकड़ों बिश्नोई नर नारी पेड़ों की रक्षा के लिए पेड़ों से लिपट गए। इसी प्रकार चिपको आंदोलन में भी पेड़ों को बचाने के लिए नर नारी पेड़ों से चिपक गए थे। इसके बाद देखते हैं हम प्रोजेक्ट कार्य। प्रश्न क्रमांक ग्यारह, परियोजना सार्वजनिक स्थान। निर्दिष्ट कार्य अपने गांव या शहर में अथवा उसके पास में स्थित प्रमुख सार्वजनिक स्थानों की जानकारी निम्नानुसार संकलित कीजिए। इसमें क्रमांक, प्रकार, नाम, घर से दूरी। पहला है स्वास्थ्य सुविधा, दूसरा बैंक, तीसरा डाक संचार सुविधा, चौथा परिवहन। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। पहला है स्वास्थ्य सुविधा। स्वास्थ्य सुविधा आपके गांव में है, उसका नाम लिख दीजिए। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र जैसे हमारे गांव का नाम है। इसमें घर से दूरी लिखना है कि आपके घर से प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र की दूरी कितनी है, जैसे हमारे घर से एक किलोमीटर है। इसके बाद देखें दूसरा बैंक, आपको अपने गांव की बैंक का नाम लिखना है। जैसे हमारे गांव में है यूनियन बैंक, हमारे घर से कितनी दूरी है, एक किलोमीटर। इसके बाद तीसरा डाक संचार सुविधा, आपके गांव में डाक संचार सुविधा के लिए क्या है, हमारे गांव में पोस्ट ऑफिस है, इसकी आपको यहाँ से दूरी लिख देनी है एक किलोमीटर। इसके बाद चौथा परिवहन, परिवहन के लिए कौन कौन से यातायात के साधन है, बस और टेम्पू, दूरी कितनी है, एक किलोमीटर। इसके बाद देखते हैं प्रश्न क्रमांक ग्यारहवीं का पहला क्वेश्चन, क्या आप अपने आसपास के चिकित्सालय में गए हैं, आपने वहाँ कौन कौन से उपकरण देखे, लिखिए। तो ये आपके प्रश्न क्रमांक ग्यारहवीं का पहले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। हाँ, हम अपने पास के चिकित्सालय में गए, वहाँ हमने x ray machine, BP machine, stethoscope, वजन मापने की मशीन देखी। इसके बाद देखते हैं हम प्रश्न क्रमांक दो, अपने आसपास के किसी बैंक या डाकघर में जाकर पैसों को जमा करने या निकालने की प्रक्रिया का पता कीजिए और लिखिए। तो ये आपके प्रश्न क्रमांक दो का आंसर हो जाएगा। बैंक या डाकघर में पैसों को जमा करने या निकालने के लिए फॉर्म भरकर जमा करना पड़ता है। इसके बाद देखते हैं हम प्रश्न क्रमांक तीन, क्या आपने कभी किसी पत्र को लिखा है, पत्र में क्या क्या लिखना जरूरी है, पत्र को कैसे भेजते हैं, पता कीजिए और लिखिए।
तो ये आपके प्रश्न क्रमांक ग्यारहवें के तीसरे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। पत्र में प्राप्त करने वाले का पता लिखना जरूरी है। पत्र को डाकघर के माध्यम से भेजते हैं। इसके बाद देखते हैं हम प्रश्न क्रमांक बारह, शब्द पहेली को उसके नीचे दिए गए निर्देशों के अनुसार भरिए। तो आपको यहाँ निर्देश दिए गए निर्देशों को पढ़ के आपको पहेली को पूरा करना है। दाएं से बाएं, ऊपर से नीचे, जो कभी ना हारी हो अपराजय। तो यहाँ पर आपको क्या भर देना है, अपराजिता। तो इसका ये आंसर हो जाएगा अपराजिता। यहाँ पर आपको इसको आपको पूरा कर लेना है। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। धन्यवाद।